उधर हरियाणा में तीन दिन से कोरोना के मामलों में कमी नजर आई है और लेकिन कोरोना का खतरा फिर भी बना हुआ है। पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के चार सौ उनासी नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद कोरोना पॉजिटिविटी रेट बढ़कर तीन दशमलव आठ तीन हो गया है और प्रदेश में अब कोरोना के कुल दो हजार चार सौ तिहत्तर मामले हैं। सबसे ज्यादा मामले गुरुग्राम और फरीदाबाद से सामने आ रहे हैं। पिछले चौबीस घंटे में गुरुग्राम में तीन सौ बत्तीस नए मामले सामने आए हैं, तो वहीं फरीदाबाद में एक सौ बाईस नए मामले सामने आए हैं। तो हरियाणा में कोरोना की रफ्तार धीमी होती नजर आ रही है। चलिए ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कोरोना का हर एक अपडेट। तो हरियाणा में कोरोना की रफ्तार धीमी हुई है। पिछले तीन दिन में नए केस जो है वो भी घटे हैं। पिछले चौबीस घंटे में चार सौ उनतालीस नए मामले मिले हैं। प्रदेश में कुल दो हजार चार सौ अठहत्तर सक्रिय मामले हैं। कोरोना संक्रमण दर चार दशमलव शून्य आठ फीसदी हुई है। तो गुरुग्राम में तीन सौ पचास नए मामले सामने आए हैं। फरीदाबाद में उनसठ नए मामले सामने आए हैं। हिसार में पांच, सोनीपत में एक, सिरसा में एक, रोहतक में पांच, पानीपत में एक, पंचकुला में पांच नए मामले सामने आए। यमुनानगर में एक, भिवानी में एक मामले नए सामने आए हैं कोरोना के। रेवाड़ी में एक, झज्जर में दो मामले सामने आए हैं कोरोना के। पलवल में दो नए मामले सामने आए हैं कोरोना के। तो Delhi में पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के एक हजार छिहत्तर नए मामले सामने आए हैं। हालांकि इस दौरान एक हजार तीन सौ उनतीस मरीजों ने कोरोना को मात भी दी है। साथ ही पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के जो हैं वो किसी भी जान नहीं गई है। वहीं राजधानी में अब कोरोना के एक्टिव मरीजों की जो संख्या है पांच हजार चार सौ चौवालीस हो गई है। Delhi में कोरोना संक्रमण दर बढ़कर छह दशमलव चार दो फीसदी हो गई है। पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के सोलह हजार सात सौ तिरपन टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से एक हजार छिहत्तर नए कोविड नाइन्टीन केस सामने आए हैं।